Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
आज हम हींग का अचार बनाएंगे, यानी कि hing wala aam ka achar, जो कि बहुत ही पॉपुलर है और बहुत पसंद किया जाता है। इसके साथ ही इसकी ये खासियत है कि इसमें मसाले ना के बराबर पड़ते हैं। दो तीन मसालों से ये अचार बनकर तैयार हो जाता है और चार पाँच दिन में खाने के लायक हो जाता है। ये अचार बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी आम की, कच्चे आम की, जिन्हें मैंने अच्छे से धो करके सुखा लिया है, पोंछ लिया है इनका सारा पानी। एक किलो के लगभग मैंने आम लिए हैं। अब हमें इनका छिलका उतार देना है। हींग वाले अचार में हम छिलका उतार कर ही बनाएंगे। नॉर्मल कोई अचार हम जब आम का बनाते हैं तो छिलके सहित ही बनाते हैं। तो छिलका छिलका उतारने के लिए पीलर की सहायता ले सकते हैं या फिर चाकू से भी आप छील सकते हैं। ध्यान दीजिएगा इसमें कोई भी छिलका ना रहे। ऐसा करने से अचार खाने लायक जल्दी हो जाता है, साथ ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। घर में कई बार बच्चे या कुछ लोगों को ये छिलका नहीं पसंद होता है तो उनके लिए भी ये एक बहुत बढ़िया सी टिप है। अदरवाइज़ आप इसे छिलके के साथ भी बना सकते हैं। छीलने के बाद इसे चार पाँच घंटे धूप में सुखा लेंगे हम और सुखाने के बाद में हम इसे काटेंगे। तो एक बड़ा बर्तन ले लेंगे जिसमें हम अचार मिक्स करेंगे। और अब ये जो आम है चार पाँच घंटे धूप में सुखा लिया है, जिससे इसका पानी थोड़ा सा सूख जाएगा। अब हम इसके टुकड़े काट लेंगे, जो इसका पल्प है उसे निकाल लेंगे और गुठली को फेंक देंगे। गुठली हमें नहीं चाहिए। तो इस तरह से इसका पल्प निकाल लीजिए। अगर आम सॉफ्ट है तब आप बीच से भी काट सकते हैं, हार्ड हो गया है तो पल्प निकाल लीजिए। और अचार बनाने के लिए आप थोड़े से हार्ड वाले आम का ही यूज़ कीजिएगा, जिसका फाइबर थोड़ा सा कड़क हो गया हो, यानी कि अंदर जो जाली पड़ने लगती है वो अगर ऐसा है आम तो इस आम में पानी कम होता है और ख़राब होने के चांसेस भी कम होते हैं। तो मन चाहे टुकड़ों में काट सकते हैं, लंबे टुकड़े भी कर सकते हैं और छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं। ख़ास बात बात का ध्यान रखना है कि कोई भी बर्तन गीला नहीं होना चाहिए, चाकू भी गीली नहीं होनी चाहिए, आपके हाथ या जिस बर्तन में आप ले रहे हैं वो भी नहीं, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसमें। सारे टुकड़े काट लिए हैं। काटने के बाद में हम इसमें नमक मिलाएंगे 50 ग्राम के लगभग, या फिर दो टेबलस्पून या चार रेगुलर चम्मच। जिस चम्मच से, मीडियम साइज़ के चम्मच से आप खाना खाते हैं उससे आप चार चम्मच डाल दीजिएगा। अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालते हैं क्योंकि नमक प्रिजर्वेटिव का काम करता है और नमक ज़्यादा डालने से अचार ख़राब भी नहीं होता। साथ ही साथ इस अचार में नमक ज़्यादा जाएगा। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए आधा मिनट के लिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच हींग, क्योंकि ये हींग का अचार है तो हींग अगर अच्छी वाली है तो आधा छोटी चम्मच, कम अच्छी वाली है तो एक चम्मच डाल दीजिएगा और इसे भी अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे तीखापन लाने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च कम तीखी होती है, साथ ही साथ इसका कलर बहुत अच्छा आता है क्योंकि इसे हम ज़्यादा डाल सकते हैं।
तो ये तीखी होती है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं होती है जैसे कि रेगुलर होती है, इसलिए हम इस मिर्च को ज़्यादा डाल पाते हैं। मिर्च डालने के बाद में भी इसे आधा मिनट तक आपको मिक्स करना है। इसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच या दस ग्राम के लगभग, यानी जितना मिर्च लिया है उससे आधा हम यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देंगे। इससे अच्छा कलर आएगा और साथ ही साथ हल्दी भी प्रिजर्वेटिव का ही काम करती है। अचार हमारा हल्दी डालने से जल्दी ख़राब नहीं होता है। अब आपको ये सब मिलाने के बाद में एक दो मिनट के लिए इसे चम्मच से ऐसे मिक्स कीजिए। जब सारी चीज़ें अच्छी तरह से आम के टुकड़ों में लिपट जाएंगी तो आपको इस तरह से कांच का एक सूखा जार लेना है और इसमें हमें ये जो अचार हमने बनाया है इसे भरकर रखना है। तो इसमें ये अचार भर लीजिए, इसमें तेल का भी इस्तेमाल नहीं होगा और कोई भी हमने राई, सौंफ, मेथी ये सब नहीं डाला है और आपका अचार बनकर तैयार हो चुका है। अभी हम इसे ढक्कन से नहीं बंद करेंगे, इसे हम बंद करेंगे कॉटन के कपड़े से। तो इस तरह यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा है, इससे ढक दीजिए और रबर से बंद कर दीजिए या फिर किसी धागे से बांध दीजिए और चार पाँच दिन के लिए इसे धूप में रखना है। तो जैसे जैसे इसका पानी रिलीज होगा अचार खाने के लायक होगा, मैच्योर होगा और छः से सात दिन में अचार खाने के लायक हो जाएगा। अब आप इसे चार पाँच दिन रेगुलरली धूप में रखें और अचार को एक दिन में दो बार हिला ज़रूर दें डब्बे को और आपका अचार बन करके तैयार हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए।